एक छप्पन साल का व्यक्ति कैंसर के इलाज के लिए अस्पताल जाता है और वहां उसकी मृत्यु हो जाती है। युवक बैंक में काम करने वाले कर्मचारी था और जब अस्पताल पहुंचा तो वो अकेला ही था। उसके पास एक मोबाइल फोन था और वहां मौजूद नर्स व्यक्ति की मृत्यु होने के बाद उस मोबाइल फोन को चोरी कर लेती है और उसके बाद उस मोबाइल फोन में मौजूद बैंक ऐप से तीन करोड़ चौवालीस लाख रुपए अपने अकाउंट में ट्रांसफर करती है। नर्स व्यक्ति की मृत्यु होने के तुरंत बाद उसके पास मौजूद मोबाइल अपने घर लेकर जाती है और उसके बाद सत्रह ट्रांजैक्शन से लगभग दो करोड़ से ज़्यादा रुपया कैश निकालती है और उसके बाद बाकी के पैसे अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करती है। इस बात का खुलासा तब हुआ जब उस मृत व्यक्ति का बेटा अस्पताल पहुंचा और पिता के मोबाइल के बारे में नर्स से पूछने लगा तो नर्स इस बात का जवाब देने में असमर्थ थी, जिसके बाद बेटे को नर्स पर शक हो गया और बेटे ने नर्स के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दरअसल ये मामला थाईलैंड से सामने आया है, जहां पर 46 साल की नर्स सतांग अस्पताल में आए मरीज की मृत्यु होने के बाद उसका फोन चुरा लेती है और उसके बाद उस फोन में मौजूद बैंक ऐप के जरिए सत्रह ट्रांजैक्शन में दो करोड़ से भी ज़्यादा पैसे कैश निकालती है, जिसके बाद व्यक्ति का बेटा पतिवत आता है और जब वो नर्स से अपने पिता के मोबाइल के बारे में पूछता है तो नर्स सहम जाती है, जिसके बाद पतिवत को नर्स पर शक होता है और शक के आधार पर ही सतांग के खिलाफ पतिवत थाने में जाकर एफआईआर दर्ज करवाता है, जिसके बाद से ही पुलिस इस मामले को लेकर छानबीन करने लगती है और तब जाकर सारी सच्चाई सामने आती है कि किस तरीके से सतांग ने ही तीन करोड़ चौवालीस लाख रुपए अपने अकाउंट में ट्रांसफर करती है। पुलिस ने जब सतांग के घर में छापेमारी की तो हैरान रह गई, क्योंकि एक मामूली नर्स के घर पर 50 लाख रुपया कैश मिला और उसके साथ साथ गोल्ड और एक कार बरामद हुई। पुलिस ने जब उस कार के बारे में जांच की तो वो कार भी मरे हुए मरीज का ही निकला। इसके अलावा महिला के घर से छह मोबाइल फोन और छह बैंक पासबुक भी मिला है। साथ ही साथ घर के सामने एक और कार मौजूद थी जहां पर काफी बड़ी मात्रा में कैश मौजूद था। छापेमारी के दौरान मिली ये सभी चीजों की जानकारी इकट्ठा की गई तो बात सामने आई कि वो सभी संपत्ति मृत मरीज की ही है। इसके बाद पुलिस ने सतांग को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ के दौरान पुलिस ने चोरी किए गए मोबाइल के बारे में पूछा तो वो कहने लगी कि मैंने मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है और मैंने वो मोबाइल फ़ोन चोरी भी नहीं किया था, बल्कि मृत मरीज ने ही मुझे मोबाइल फ़ोन दिया था। मैंने तो बस वही किया जो मृत मरीज ने मरने से पहले मुझे कहा था। यानी कि सतांग का कहना है कि ये सारे पैसे और सारे संपत्ति मैंने मरीज के कहने पर ही लिया है। मरने से पहले व्यक्ति ने मुझे कहा था कि मेरे पास जितनी भी संपत्ति है वो आज से तुम्हारी हो गई और तुम मेरी सारी संपत्ति ले लेना। सतांग का कहना है कि मुझे ये भी नहीं पता था कि इस मरीज के पास कितनी संपत्ति है। उन्होंने खुद मुझे बताया कि मेरे पास गाड़ियां हैं और लगभग दो करोड़ रुपया कैश भी मौजूद है, तुम मेरे घर जाओ और वहाँ से पैसे ले लेना।
इसके साथ साथ वहाँ पर तुम्हें मेरे बैंक का पासबुक भी मिलेगा, साथ ही साथ उस घर से तुम्हें जो भी लेना होगा तुम ले लेना। सतांग ने कहा कि ये सारी बातें मुझे मरीज ने ही कहा था और जिसके बाद मैं उनके घर गई और वहां जाकर बैंक पासबुक, गाड़ी और कैश लेकर आई हूं और ये सारा काम मैंने मरीज के कहने पर ही किया है। मरीज ने ही मुझे बताया कि मेरे फ़ोन में एक ऐप मौजूद है जिसमें तुम ट्रांजैक्शन करके अपने अकाउंट में पैसे डाल सकती हो। मैंने तो केवल वही किया जो मुझे निर्देश दिया गया था। वहीं मरीज के बेटे पतिवत हाईसोम का कहना है कि नर्स झूठ बोल रही है। 9 अगस्त को मेरे पिता कैंसर के इलाज के लिए अस्पताल आए थे और इलाज के दौरान ही उनकी मृत्यु हो गई। पतिवत का कहना है कि अगर उनका बेटा जिंदा है, यानी कि मैं जिंदा हूँ, तो पिता अपनी सारी संपत्ति किसी और को क्यों ही देंगे। नर्स झूठ बोल रही है। इसने पिता का मोबाइल चोरी किया और उसके बाद मेरे घर गई और सारी संपत्ति ले ली। फिलहाल पुलिस ने नर्स को गिरफ्तार किया है और ये केस कोर्ट में चल रहा है। और अगर इस मामले में नर्स आरोपी साबित होती है तो उसे कम से कम पाँच साल की सजा होगी, साथ ही साथ उसे जुर्माना भी भरना पड़ेगा। बाकी आप इस मामले में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।